नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका India math 365 YouTube channel पर। आज एक बड़ी अपडेट के साथ आपके सामने पेश हुए हैं। यह अपडेट है जो आज तक DC rate पर भर्तियां होती थी, वे अब ख़त्म कर दी गई है। अब इन्हें कहा जाएगा निगम रेट। पहले क्या होता था, DC rate पर जो नौकरियां मिलती थी, अब उन्हें कैटेगरी वाइज बांट दिया गया है और जो कैटेगरी रहेगी वो 1, 2 होने वाली है। और उनके लिए क्या है, कैटेगरी में क्या है, उनकी जो सैलरी है वो भी डिसाइड कर दी गई है। यह न्यूज़ चंडीगढ़ से आ रही है और ये न्यूज़ बुधवार को संजीव कौशिक जी ने शेयर की है, अधिसूचना ये जारी की है। उन्होंने कैटेगरी को किस प्रकार बांटा है, आइए बात करें। जिले में कैटेगरी इस तरह बनाई जाएगी, अलग अलग कैटेगरी जिलों में किस तरह रहेगी, आइए बात करते हैं। कैटेगरी 1 में जो ज़िले रहेंगे वो रहेंगे गुरुग्राम, फरीदाबाद, पंचकुला, सोनीपत ज़िले और दिल्ली और चंडीगढ़ के स्थित जो भी हरियाणा के ज़िले हैं वो कैटेगरी 1 में आएंगे। और कैटेगरी 2 की बात करें तो कैटेगरी 2 में जो ज़िले रहने वाले हैं वो है हमारे पानीपत, झज्जर, पलवल, करनाल, अम्बाला, हिसार, रोहतक, रेवाड़ी, कुरुक्षेत्र, कैथल, यमुनानगर, भिवानी और जींद ज़िले शामिल होने वाले हैं। और इसी के साथ अगर कैटेगरी 3 की बात करें तो कैटेगरी 3 में रहने वाले हैं महेंद्रगढ़, फतेहाबाद, सिरसा, नूह और चरखी दादरी शामिल किए गए हैं। और ये नौकरियां किस प्रकार की होगी, आइए अब बात करते हैं। नौकरियों के लेवल 4 में बांटी गई है, इन्हें 4 लेवल में बांटी गई है। अगर पहले लेवल की बात करें तो पहले लेवल में उन लोगों को रखा गया है जो 10वीं पास है, और जो क्या है 10वीं पास है उन्हें फर्स्ट लेवल में रखा गया है। और जो लेवल 2 है उसमें मिनिस्ट्री, नेचुरल और नॉन टीचिंग टेक्निकल स्टाफ है उन्हें लेवल 2 में रखा गया है। और थर्ड लेवल में किसे रखा गया है, ITI जैसी योग्यता है उनके पास, उन्हें क्या रखा गया है, लेवल 3 में रखा गया है। इसी के साथ जो लेवल 4 है उसमें ग्रेजुएशन और इससे ज़्यादा जिसकी योग्यता है उसे रखा गया है। और साफ कर दिया गया है कि अब इसे DC rate ना बोलकर इसे निगम का रेट बोला जाएगा। और इसी में साथ ये भी स्पष्ट कर दिया गया है, अगर कोई व्यक्ति पहले लगा हुआ है और इसका DC rate ज़्यादा है तो उसे वही DC rate जो निगम का रेट होगा वह ना मिलकर जो उसकी एक्चुअल जो उसकी सैलरी मिल रही है वो दी जाएगी। इसी के साथ देख लेते हैं हम कौन कौन से लेवल है और किस अकॉर्डिंग उनकी क्या की गई है, डिसाइड की गई है सैलरी। जिले कैटेगरी में हम बनाए और लेवल अनुसार रेट तय किए गए हैं। अगर हम कैटेगरी फर्स्ट की बात करें तो उसमें लेवल 1 में हमारे पास जो रहेंगे 17,520, लेवल 2 में 20,590, लेवल 3 में 21,200 और लेवल 4 में जो रहेगी सैलरी 22,420 रहने वाली है। इसी प्रकार अगर हम बात करें लेवल कैटेगरी नंबर 2 की, तो उसमें लेवल 1 के लिए सैलरी रहेगी 15,420, लेवल 2 के लिए रहेगी 18,510, लेवल 3 के लिए रहेगी 19,120 और लेवल 4 के लिए रहेगी 20,350। इसी प्रकार अगर कैटेगरी 3 की बात करें तो लेवल 1 के लिए जो सैलरी रहेगी वो रहेगी 14,330 रुपये और जो लेवल 2 के लिए रहेगी वो रहेगी 17,390 रुपये और जो लेवल 3 के लिए रहेगी वो रहेगी 18,000 रुपये और लेवल 4 के लिए रहेगी 19,230 रुपये। इसी प्रकार कैटेगरी के साथ साथ ये भी देखा जाएगा कि उस व्यक्ति को अनुभव के आधार पर भी सैलरी डिसाइड की जाएगी। अगर किसी व्यक्ति को 0 से 5 साल का एक्सपीरियंस है लेवल 1 में तो उसकी सैलरी 15,450 रहेगी और 5 से 10 साल का है तो 16,995 रहेगी और 10 से ज़्यादा सालों का एक्सपीरियंस है तो उसे 18,540 रुपये मिलेंगे। यानी कि अगर किसी व्यक्ति को किसी भी प्रकार का अनुभव है तो उसे उस जॉब के अकॉर्डिंग उसकी सैलरी एक्स्ट्रा दी जाएगी। इसी प्रकार अगर हम बात करें ज़िलों में अनुभव के अनुसार जो रेट क्या रहने वाला है कैटेगरी 3 के लिए, लेवल 1 के लिए रहेगा 14,000 अगर 0 से 5 साल का अनुभव है तो 14,330 रुपये, अगर 5 से 10 साल का है तो 15,763 रुपये, अगर 10 साल से तो 17,196 रुपये। इसी प्रकार अगर कैटेगरी 4 की बात करें तो उसमें अगर 0 से 5 साल का अनुभव है तो 19,230 रुपये, अगर 5 से 10 साल का अनुभव है तो 21,153 रुपये, अगर 10 से ज़्यादा सालों का अनुभव है तो उसे मिलेगा 23,076 रुपये। आपको ये जानकारी कैसी लगी, आपके अनुसार ये जानकारी कैसे है और ये जो डिसाइड किया गया है रेट वो कैसे है, इसके बारे में आप कमेंट ज़रूर करके बताएं और इस जो वीडियो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें और लाइक वाला बटन ज़रूर प्रेस करें। Thank you for watching this video.